नमस्कार असलाम आलेकुम मैं हूँ आपके साथ नाजनिन खान आज इद का दीन है और पूरे देश भर में बड़ी धूम धाम से इद मनाई जाती है क्यों मनाई जाता है इद उल्जुवा आज हम आपको बताएंगे अपने इस खास प्रोग्राम में इसलाम धर्म में दो इद मनाई जाती है एक इदुल फितर और दूसरा इदुल जुवा इदुल जुवा को बकरीद की नाम से भी जाना जाता है एक और जहाँ आइद का तिवहार प्रेम और भाई चारे का संदेश देता है तो बकरीद अपने करतबぎ को निभाने का और अल्हा के प्रती अपने विश्वास को काईम रखने का पर्भ है इन सबकी अलाबा बकरीद कुरबानी का दिन भी कहा जाता है क्यूंकि इस दिन कुर्बानी दी जाती है इसलाम में कुर्बानी करना हजरत इब्राहिम की सुन्नत के रूप में माना गया है बकरीद पर बकरों की कुर्बानी क्यों दी जाती है कुर्बानी के पीछे क्या कारड है ऐसा माना जाता है कि बक्रों की कुर्बानी देना मुसलमानों के लिए बाजिब है जो Allah के रसूलों में से ही एक है कहा जाता है कि Allah ने हजरत Ibrahim अलह सलाम को अपनी सबसे अजीज चीज को कुर्बान करने का हुक्म दिया था बता दें उस वक्त हजरत इब्राहीम की उम्र 80 साल की थी और वे उसी उम्र में पिता बने थे उनके लिए उनका बेटा सबसे अजीज था ऐसे बेए उन्होंने अल्ला के हुक्म के तामिल की और बेटे को अल्ला की रजा के लिए कुर्बान करने को राजी हो गै उन्होंने अपनी आखों पर पट्टी बांदी और जैसे ही बेटे को कुर्बान करने चले तो देखा कि बेटे की जगह भेड थी अल्ला का ये कर्म देखते ही इब्राहिम की आँखें नम हो गई और उन्होंने अल्ला का शुक्र अदा किया इसके साथ ही साहिब हैसियत पर कुर्बानी करना बाजिब करार कर दिया ये थी हमारी खास पेशकस फिलाल हमें दीजिये इजाज़त बागे खबरों के लिए देखते हैं लाइफ खबर अल्ला हाफिज